मन खुलने पर कारिक्रम में स्वागत है पिछले हफते यूस्टन से आई लीसी ने हमसे अपने अनुभवा बांटे और इस हफते भी हम उनके साथ अपनी बातचीत को जारी रखेंगे उन्होंने हमें अपने जीवन की परिशानियों के विशे में बताया कि कैसे उन्हें अपने परिवारिक जीवन में दुर्वेवार को सेहन करना पड़ा यहां तक कि किस प्रकार से कभी-कभी गन का डर भी उन्हें सताता था यह सब कुछ पिछले अपिसोड में उन्होंने हमें बताया तो अब इसे आगे जारी रखते हैं मैं ऐसे इस तरह जब परिवार सहत हम जी रहे थे बड़े बेटे के साथ बहुत ही दुर्वेवार करते थे हमेशा उसे मारते थे बेटे की उम्र क्या थी तब? मेरा बेटा चार-पांच साल का होगा बच्पन से ही बच्पन से ही उसे बहुत ही तब से ऐसा करते थे, बहुत स्यादा उसको मारते थे, इसका एक कारण भी था, मेरे पती ने सोचा, बड़ा बेटा उनका नहीं है, और फिर बच्चे तीनों उनके नहीं है, इस तरह से उन्होंने कहना शुरू किया, और उन्होंने DNA टेस्ट करने के लिए कहा, मैंने कहा DNA टे ये तीनों बच्चे मेरे नहीं हैं, ऐसे कहते रहते थे, ये उनके मन के अंदर का विचार था, जितना हो सकता है उतना, दर्द पहुंचाना शैतान का लक्षे है, अलग-लग तरीके से वो घटिया चाल चलाता है, लोगों को ऐसे हालात में शैतान ही पहुंचाता है, तो ज मुझे ज्यादा बेटे को भी मारते थे, ज्यादा मुझे मारते थे, तो हर एक दिन गालों पे मारते थे, और कहीं नहीं मारते थे, बहुत साल उन्होंने ऐसे किया, लेकिन प्रभु येशु की दिया से मेरे चेहरे को एक भी ख्रोंच आने नहीं दिया, मेरी हर वक्त रक् ये इबरानी बालकों को जब आग में फिंका, उनके साथ प्रभु की आत्मा आई, प्रभु खुद उनके बीच उत्रे, उस भाग में हम पढ़ते हैं उनको एक आग का भास भी नहीं था जब वो आग से बाहर आए, जहां पर उनको जलकर राख बनना था, प्रभु ने उनके हाथ बढ़ा कर उनको बाहर निकाला, हैलेलुया, वो अनुभव हमें भी मिलता है, जब प्रभु में पूरे भरोसे के साथ हम रहते हैं, किसी भी तरह की परेशानियों को हमारा विनाश करने की प्रभु अनुमती नहीं देंगे, येशु में विश्वास है तो, इसलिए प्रभु के प्रभु लिग उनकाश चूकर विश्वास करें, इसलिएमें पर विश्वास कर दा है, बहुत जब एलू हमें पूरे बाहर की बहुत की तना आथ में पंदा की पेच्छन पाइय। इसी भी तरह से उससे छुडाना है, ऐसे सोचते हैं, शैतान ने लीसी को बरबाद करने की कोशिश की पर प्रभू के वचनों ने आपको पुनहें खड़ा किया, है ना? जी, तो हमें प्रभू की आवाज सुननी है, हर एक दिन हमें वचन को पढ़ना है, तब जिन वचनों को हम पढ़ते हैं, विभिन हालातों से गुजरते हैं, उन वचनों से प्रभू हम से बात करते हैं, प्रभू का वचन जीवन है, आमीन, वो सामर्थ देते हैं, तो जब हमा को मैं पिताजी को आज सोते वक्त मार दूँगा। इतनी नफरत उसके मन में भरी होई थी। सह नहीं पा रहा था ना। तब मुझे ये नहीं पता था। ये सब कुछ करने के बाद ही उसने मुझसे कहा। मतलब। उस दिन रात को पवित्र आत्मा ने उससे बात की। उसने य अवित्र आत्मा ने उससे बात ना की होती तो शायद वो कुछ तो उनके सामने ये चाकू के साथ जाएगा तो कुछ नहीं होने वाला। मेरा बेटा ही शायद मरता। कोई ना कोई जरूर जेल जाता या फिर किसी की मौत होती। येशु ने उसे पूरी तरह से उस हालत से शुडाया, इस बात में कोई शक नहीं है। देखिए, इसलिए उन्होंने उसे सही मार्ग दिखाया। प्रभु ने उतना उस बच्चे से प्रेम किया, इसलिए उस दिन ऐसे हुआ, जब हालात यहां तक पहुंचे, मुझे समझ में आया, ऐसे खड़े होने से आगे ठीक न हाँ, बिल्कुल, वो एक बहुत बड़ी अदभुत बात है, क्यूंकि आज कल लोगों की बहुत कहानियां सुनी है, कि उनके पती बाहर राज्यों में जाकर दुबई या पर और किसी राज्ये में जाकर महنت करके बहुत ज्यादा पैसा घर भेजते हैं, लेकिन आज बहुत सारी औरतें पैसे को लेकर कई तरह की गलतियां करने की बातों को मैंने सुना है बहुत जादा बहुत जादा है के अरला की तो बात ही मत पुछो ये जो भी कर रहे हैं बहुत ही गलत बात कर रहे हैं प्रभू की उपस्थिति में आंसूं के साथ वापस आएंगे जरूर प्रभू उनको नई जिन्दगी देंगे लेकिन इस सचाई के साथ खड़ा होने के लिए प्रभू ने मुझ पर कृपा की मेरी जिन्दगी में मेरे बच्चों के सामने मैं एक उधारन हूँ इसलिए हम अभी हम अभी वहां रहते हैं मेरा बड़ा बे दोनों काम भी करते हैं चोटा बेटा पढ़ाई में आगे भड़ रहा है इस तरह प्रभू ने हमारी सहाइता की वह बहुत ज्यादा प्रभू के लिए कीमत चुका कर पुछ भी करने के लिए तयार बच्चे हैं आपके बेटे चार्स के मन में यह विचार इसलिए आया क्य करने लगी कि प्रभू मुझे इस हालात से चुटकारा चाहिए मुझे नहीं पता किस तरह का चुटकारा मुझे मिलेगा मैंने इसलिए प्रार्थना की कि प्रभू मुझे पूरी तरह से चंगाई मेरे पती को देकर मुझे उन्हें वापस लो मैंने भी आपके पती के पुरी हालत में थी, मैं चाहती थी उसे बदलू, लेकिन वो कभी भी उसकी अनुमती नहीं देते थे, तब मेरे पती ने कहा किसी भी हालत में इसको यहां से नहीं हटाना, मैंने कहा प्रभू, मेरे यानि एक स्त्री का सर पुरिश है, और पुरिश का सर येशू, ऐसा एक लेकिन मुझे कुछ भी चुनने के लिए, मेरे अपने ही घर में कोई भी आजादी नहीं थी, कुछ भी चुनने का हक नहीं था, यहां तक बच्चों का नाम रखने का भी हक नहीं था, बच्चों का नाम भी उन्होंने ही चुना, लेकिन ऐसी बातों को मैंने कभी भी अपन मन में नहीं लिया क्योंकि मैं जानती थी प्रभू के लिए अलग ये बच्चे हैं इसलिए वो नाम उन्होंने डाला है प्रभू उसको आशिश बनाएंगे ये मैं जानती थी इसलिए तीनों को उन्होंने ही नाम दिया मेरे पिता के खिलाफ इतना गुसा था इसलिए बड़े दोनों जो बच्चे हैं पिता के पिता का नाम दूसरा जो बेटा होता है उसकी पत्नी के पिता का नाम बीच में डालते हैं लेकिन इन्होंने दोनों के बीच का नाम उनके पिता जी का ही रखा यानि आपको नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ते थे जी बिल्कुल नहीं सुने आपको लॉक करके जाते थे हाँ, रात को काम पे जाने के वक्क वो ताला लगा के जाते थे एक छोटी नौकरी मिली थे हमेशा ताला लगा लेते थे कभी भी हम किसी को भी दोशी नहीं ठहरा सकते हैं, सारे हालातों में, मेरी जिन्दगी में एक बहुती बड़ा बदलाव लाने के लिए प्रभू ने मेरी सहायता की और करीब आने के लिए उन्होंने मदद की, हमारे जीवन के नुकसान के बारे में जब कहते हैं, ये नुकसान इसलिए आता है कि हम प्रभू के और करीब हो जाएं, ये शू हमेशा हमारे साथ हैं, ये वादा भरपूर रीती से पूरा होने के लिए ही, ऐसी बाते हमारी जिन्दगी में होती हैं, क्योंकि ऐसे हालातों के कारण हम एक इंग्लिश चर्च में गए वहां पर बहुत ही आत्मिक अनुग्रह से प्रभु ने हमें आगे बढ़ाया वहां जाकर ही ऐसे हालातों में मुल्यालम चर्च जाना ना मुम्किन था क्योंकि वहां के लोग हमें बहुत गलत बोलते थे ऐसी वैसी परेशानिया हैं ऐसी बहुत बातें करते थे इसलिए हम इंग्लिश चर्च में गए वहां प्रभु ने हमारी अगवाई की वहां बच्चे भी आत्मी क्रीती से आगे बढ़ने लगे परेशानियों से धीरच, धीरच से संयम और संयम से आशाती है है ना इतनी परेशानियों के बीच भी प्रभु ने आपको धीरच धरना सिखाया है ना आज जिन हालात में आप हैं वहां तक आपको येशु ने पहुँचाया प्रभु ने बचपन में ही आपको अपनी सेव प्रमेश्वर के उस उदेश्य में आगे ना बढ़ने का एक युद्ध था वो, लेकिन प्रभु ने उसमें से हमें बाहर निकाला, उस दिन से प्रभु मेरे साथ बात करने लगे, उस बार्मे अध्याय में शाहिद होगा ये वचन, वचन कौन सा है ये मुझे याद नहीं है, प्रभु अबराहम से ऐसे कहा, मैं तुम्हें आशिशित करके तेरा नाम बढ़ा करूंगा, ऐसा एक वचन, तब मैंने ऐसा सोचा कि किस से कह रहे हैं मुझे वो भी नहीं पता था, मैंने घर जाके अपने जेट से पूछा, कि अब ही भी नहीं होने वाला है, तो आप अपने जीवन में खुद को बहुत कम समझती थी, है ना, inferiority complex, मेरा सोच ऐसा था कि किसी भी हालात से हम गुजरते हैं, सोचने कि किसी ने शराब पी कर पतनी को मारा, या फिर शक की बिमारी से कभी मारा है, या फिर किसी और सोच वि विचार की भावना, किसी को भी हमें नहीं चाहिए, इस तरह की सोच विचार, उसके बाद हमारी जो भावनाएं हैं, मैं जब शीशे को देखती थी, मैं मेरे बचपन में मेरे भाई बहन मुझे खेलने के समय बुलाते थे, कभी-कभी के मैं बंदर हूँ, वो आपके पेड बंदर के जैसे है, हम सोचते नहीं कि हमारे शब्द बहुत ही समर्थ हैं, हम तो सोचते हैं कि हमने यूही मजाक किया, ये मेरे साथ हुआ, जब मैंने अपनी बहन से हाल में ये कहा, तो वो अचम्भित हो गई, क्योंकि बचपन की ये बात किसी को याद भी नहीं है, मैं ही इसके बारे में सोच रही थी, मैं बंदर जैसी हूँ, इसलिए मेरा पती मुझे पसंद नहीं करता है, बंदर का चेहरा होगा, ऐसा मैं सोचती थी, ऐसे बहुत सारे साल बीते, और उसके बाद इस तरह की परेशानियों से मुझे जिंदगी भर गुजरना पड़ा, लेकिन फिर भी मैं दूसरों के लिए प्रार्थना करती थी, वो चंगे हो जाते थे, दूसरे लोगों को बांटने के लिए प्रभू मुझे आलोचना देते थे, वचन देते थे, इसमें कोई भी कमी नहीं थी, लेकिन जब मैं घर आती थी, बहुत ही ज्यादा, बहुत ज्यादा थी, किसी भी तरह आगे नहीं बढ़ सकते थे, आर्थिक स्थिती से भी हम बहुत कमजोर हो गए, हर हालत में किसी भी हालात से हम बाहर नहीं निकल पाएंगे, इस तरह की एक डर में हमें शैतान ने पहुंचाया, शैतान ने किया, लेकिन ऐसा हुआ, नहीं हुआ नहीं, य अरभू ये, हमारे घर के अंदर एक कमरा था, जिसको उन्होंने बंद करके रखा था, उसके अंदर पूरा कागज और इस तरह का सामान बंद करके रखा था, और उन्होंने कहा कि ये मेरा आफ़िस है, इसलिए किसी को अनुमत ही जाना मना है, तब मैं उसे साफ करके बच् एक में हम सोते थे, दूसरा बेटे का कमरा था, दूसरे दो बच्चों के लिए कमरा नहीं था, इसलिए मैं उस कमरे को साफ करना चाहती थी, इसके लिए प्रार्थना किया, हर दिन प्रार्थना किया, एक दिन उन्होंने मुझे उसके अंदर प्रवेश करने की अनमती दी, मै अरसल शैतान उनको नियंत्रित कर रहा था, तब मैंने कहा कि मैं येशु मसी के नाम से इस घर से हट कर प्रभु मुझे एक बड़ी सी जगे देंगे, ऐसे कहा, प्रार्थना के साथ घर खोजने लगी, इस तरह से प्रभु एक चार बेड्रूम वाला घर हमें, ये एक बहुत बड़ी कहानी है, आज वो खतम नहीं होगी, लेकिन प्रभु ने इस सब में भी काम किया, उनके हस्ताक्षर के बिना ही, उनके हस्ताक्षर के बिना वहाँ घर खरीदना मुश्किल है, हम दोनों का हस्ताक्षर इस बात के लिए जरूरी था, लेकिन उनके हस्ताक्षर के बिना ही, प्रभु ने घर दिया, मैंने जब उस नए घर में जाने के लिए सोचा तो उन्होंने कहा कि वो हमारे साथ नहीं आएंगे, नहीं हस्ताक्षर करेंगे और नहीं वो आएंगे. तब मैंने उनसे कहा, ऐसी बात है तो मैं अपने बच्चों को लेकर अपने उस नए घर में जा रही हूं. सब लोगों ने कहा कि वो पीछे आएगा, तो तुम्हें मार डालेगा, क्योंकि उस वक्त उनके हाथ में बंदूप थी, सब को डरा के रखे थे, इसलिए कोई भी मेरे घर से कोई हमारे घर नहीं आ सकते थे, मेरे दोस्तों के साथ कोई संपर्क नहीं था, किसी के साथ कोई सं संपर्क में नहीं था, उसके बाद मैं नए घर में गई, वो खुद ही वहां से हमें नए घर में जाने के लिए सहमती दिया, ऐसे, तो ऐसे हालातों से प्रभु ने लिसी और बच्चों को आसाती थी, तो इस तरह से इतने सालों में आपने खुद बच्चों को बड़ा किय उसके बाद पहले भी मैं ही परवरिश करती थी, उनका आर्थिक जो भी हमें नहीं मिलता था, उससे मज़ेदार बात, जब मैं उस घर से बदल रही थी, उन्होंने तीस हजार डॉलर करजा लिया, तो मैं अपना पैसा भी उनके हाथों में ही देती थी, ये पूरे सोला साल हम एक साथ रहते थे, मैं, मैं जो भी कमाती थी, अपना पैसा उनके हाथों में ही देती थी, वहां से निकलते समय मैंने ये पैसा जब गिनकर देखा तो वहां पर, तो मेरे हाथ में कुछ बचा ही नहीं था, ये शु ने मुझे सामर्थ दिया, तीस हजार डॉलर करजा, प ये बच्चे देखने जाते हैं, सब कुछ ठीक है, और आपको भी आजादी है आप, है ना, नहीं तो बेटा ही बाप को मारने चला था, देखो, है ना, हांची, बिलकुल, बहुत बड़ी परिशानी में हमको पढ़ना था, लेकिन ये शु ने बचाया, हम अक्सर ऐसा सोच कुछते हैं, कि ऐसी बातों से कभी चुटकारा नहीं होगा, या इस तरह मुझे चुटकारा मिलेगा, लेकिन प्रभु ये शु तो अक्सर अपने तरीके से करते हैं, लेकिन प्रभु की इच्छा के लिए स्मर्पित करें, प्रभु ये शु ने खुद ही ये सब कुछ की, जैसे ही मैंने बाइबल खोली, तो मुझे ये वचन मिला, शमवेल से प्रभु बताते हैं कि तुम कितने दिन तक शावल के लिए रोता रहेगा, ये वचन मिला, उस दिन पवित्र आत्मा ने बहुत ही सपष्ट रीती से मुझ से बात की, उस दिन से इस विश्य पे कभ पवित्र आत्मा के बात करने से ही हमें तसलि मिलती हैं, हाँ, सही है, आज जब लोग मेरी तरफ देखेंगे तो बहुत कुछ कह सकते हैं, लेकिन सिर्फ मैं ही जानती हूँ कि प्रभु ने मेरे गवाई कैसे की, क्योंकि किसी भी जो ऐसे हालात से गुजर रहे हैं, उनसे म नहीं सकती थी, हालात ऐसे थे, प्रमेश्वर हमें कभी अलग करना नहीं चाहते हैं, लेकिन एक पती की जो भी जिम्मेदारियां हैं, प्रभु ने वचन में साफ बताया है, किस तरह से पतनी से प्रेम करना है, पतनी को पती को कैसे मानना है, यह वचन हमें सिखाता है, ले सहेंगे, येश्व ने मुझे बल दिया, उस हालात से निकलने के बाद मुझे कोई दुख नहीं है, कितनी अच्छी बात है कि वहाँ कोई खून नहीं हुआ, मौत नहीं हुई, यह प्रभु येश्व ने साहयता की, बच्चों को भी पढ़ाने के लिए, मैंने सब कुछ अ देखें, तब येश्व ने आपकी सहायता की, नहीं तो कहते ही कि लोगों ने की है, वहाँ से निकलने के बाद, आजकल लगभग हर साल हिंदोस्तान में आकर, प्रभु की सेवकाई करने की एक आजादी मुझे मिली है, विभिन लोगों के सामने लोग सोचें कि ये कुछ लोग सोचते हैं कि पैसे को मैं पूरी तरह से बरबाद कर रही हूँ, लेकिन प्रभु मेरा उपयोग करने लगे हैं, आप जानते हैं अच्छी तरह से कि मैं गुजरात गई, हम जब वहाँ एक गाउं में गए, हम लोग आंधर प्रदेश भी गए, वहाँ जब गए तो प अबनी परिक्षा के बाद वो आपको सोने की तरह बाहर लेकर आए, आपका उपयोग करने के लिए, तो प्रभु जब कुमहार की भांती तोड़कर हमें पुन्हा बनाते हैं, तो हम उपयोगी बनते हैं, और प्रभु आपका उपयोग कर रहे हैं, इसकी मैं गवाह हूँ, हालाकि मेरे जीवन में भी बहुत से अनुभव है हमने अभी अभी बहुत यी शक्तिशाली गवाही सुनी बहुत सी स्त्रियां गुजरती होंगी ऐसी अवस्था से दर्द भरी अवस्था से बहुत लोग सोचते हैं कि अमेरिका में है तो स्वर्ग में है नहीं, बाहर से देखो तो गाड़ी है, बंगला है, साब कुछ है, लेकिन अंदर से देखो तो एक टूटी हुई सिंदकी है इस तरहें की परेशानियां आपने यहाँ पर सुनी पती के द्वारा मार पिटाई करना, उनका बुरा वहवार, हर बात में टोकाटा की ऐसा वहवार जब कोई आपसे करता है, तो आप पर क्या गुसरती है, मन में हीनता आती है, है न? मैं किसी लायक नहीं, इस बात की चिंता, कोई मुझसे प्रेम नहीं करता, मेरी कोई भी कदर नहीं है ऐसी भावनाओं के साथ बहुत सी औरतें, इस समय हमी सुन रही होंगी हो सकता है आपके पती आपको मारते हों, तुम किसी काम की नहीं, नालायक हो, तुम्हें कुछ नहीं आता जाता ऐसी बाते कहने वाले बहुत से लोगों को मैं जानती हूं उनके ऐसी बाते सुनकर हम सोचते हैं कि हम नालायक हैं, मुझे कुछ भी नहीं आता, मैं तो कुछ भी नहीं कर सकती हूं और ऐसे विचारों के साथ आप सच-मुच कुछ कैसे कर पाएंगी हमारी वानी की एक-एक शब्द में बहुत सामर्थ है जैसा लिसी ने कहा, ऐसे ही इनके भाई बहन जब ये पेड़ पर चड़ती थी तो मजाग किया करते थे उनके बंदरिया-बंदरिया कहने से इनके मन को ठीस लगती थी तो माता-पिता होते हुए हमारा ये फर्ज है कि हम अपने मासूम बच्चों के साथ अनावश्यक शब्दों का प्रयोग ना करें कई बार हम अभद्र भाशा का इस्तेमाल करते हैं उन्हें गलत नामों से पुकारते हैं और इस बात का उनके पूरे जीवन पर बहुत बुरा असर पड़ता है तो बच्चों के प्रती ऐसे शब्दों का प्रयोग हमें बहुत ध्यान से करना चाहिए जैसा कि लीसी को आप देख सकते हैं मैं स्वयम इसकी गवाह हूँ क्योंकि कुछ समय पहले की बात है जब मैं अमेरिका में हियूस्टन जा रही थी तो जाने से दो दिन पहले अचानक मेरे पेट में दर्द हुआ तो डॉक्टर ने कहा कि स्कैन करना पड़ेगा और जब स्कैन किया तो पता चला कि मेरे दोनों गुर्दों में पत्रिये हैं तो डॉक्टर ने मुझे कुछ दवाई दी मैं वो दवाई अपने साथ लेकर जा रही थी मैं हियूस्टन में जाकर उतरी वहाँ पहुचने के बाद हमने लिसी के घर जाकर तीन दिन तक मिलकर प्रात्ना करने की योचना बनाई प्रात्ना करने जब हम बैठे तो मैंने इसे अपनी पेट की समस्या के बारे में बताया यह सुनते ही वो दौड कर आई हलाकि अलग-अलग विश्यों पर हम प्रात्ना करने वाले थे पर यह सुनते ही इसने मेरे पेट पर हाथ रखकर प्रात्ना की और उसी वक्त दर्द कम हो गया और अब एक कुछ दिन पहले ही जब मैंने स्कैन करवाया तो वहाँ पर कोई पत्थर वत्थर नहीं था आज बहुत सी जगों पर लिसी प्रात्ना के लिए जाती है छुटकारे के लिए परमिश्वर सामर्थी रूप से उनका उप्योग कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने कभी भी शैतान के कहे पर विश्वास नहीं किया उन्हें परभु की आत्मा ने कहा कि तुम बहुत सुन्दर हो तुम कर सकती हो मैं तुम्हारा उप्योग करूँगा तुम्हारे एक बहुत बढ़ी सेवकाई होगी ये प्रभु ने कहा है, शैतान ने कहा कि तुम किसी चीज के लायक नहीं, दिखने में भी अच्छी नहीं हो, तुम्हारे अंदर कोई गुण नहीं, क्या आप भी यही सब सुन रहे हैं, इन्हें हटा दीचिये, ये कुछ नहीं शैतान के शब्द हैं, लेकिन प्रभु येश पर विश्वास ना करें, क्या आप अपने को प्रेम करने वाले प्रभु येशु में खुद को पूरी तरह समर्पित करेंगे, क्या आप प्रभु येशु को अपने जीवन में स्विकार करेंगे, हे ये येशुआ, ये लोग कहते हैं कि येशु मसी अच्छे हैं, येशु परेशानियों से छुड़ाते हैं, उस येशु को हम भी चाहते हैं, आज मेरे भी उद्धार करता बनिये, मेरे इस रिदय में आ जाएए, सिर्फ इतनी सी प्रार्तना करेंगे, इस प्रकार प्रेम से परिपूर्ण अपने इस प्रभु येशु में आपको आमंतरित करते कि मैं विश्वास करती हूँ, अगर आपको कोई सवाल या प्रातना बिंती है, तो संपर कीजिए, हमारा पता है, बिदिस्ता कम्यूनिकेशन्स, हैश, 18, 1x1, नियर जोती बाइफोलियो हॉस्पिटल, कननमवर नगर 2, विक्रोली एस्ट, मुंबई 400-083, मुबाइल नंब अगले सबता इसी समय फिर मुलाकात करेंगे, प्रभु येश्वाफका आशीश करेंगे,।